Hello, welcome to in my channel Mechanical Engineering Concept. इस लेक्चर में आज लेक्चर नंबर थर्टीन में मैं दो और न्यूमेरिकल डिस्कस करूंगा जो कि अप्लाइड मैकेनिक्स के लेक्चर सीरीज़ के रिलेटेड है। चलिए स्टार्ट करते हैं lecture. My name is Kunal Dewangan. इस लेक्चर में एग्जांपल नंबर सेवन, प्रीवियस लेक्चर्स में जो सिक्स प्रॉब्लम्स हम डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस लेक्चर्स तक में और कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट, उसी को आज कंटिन्यू करते हैं। सो, इस लेक्चर नंबर थर्टीन में जो दो प्रॉब्लम मैंने लिए हैं वो प्रॉब्लम है based on moment and non concurrent force. Non concurrent forces और Moment के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड ये प्रॉब्लम है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि हमें डिटरमाइन करना है the moment of hundred newton force. Moment determine करना है hundred newton force about point A as shown in the figure. ये देखिए इस तरह से एक फिगर आपको दिया हुआ है, यहाँ आपको दिख रहा होगा एक फिगर। ये देखिए इस फिगर में ये हंड्रेड न्यूटन फोर्स लगा हुआ है और इस हंड्रेड न्यूटन फोर्स के कारण इस एक रॉड या बीम जिसको आप, आप मान सकते हैं, इस रॉड या बीम पे या इस एलिमेंट पे जो फोर्स लग रहा है फ्री एंड पे, इस फिक्स्ड एंड के रेस्पेक्ट में, फिक्स्ड एंड जिसको पॉइंट ओ से रिप्रेजेंट कर सकते हैं आप, इस पॉइंट ओ के अबाउट आपको Moment निकालना है इस रॉड या बीम में कितना होगा। ये बहुत आसान सा बेसिक सा प्रॉब्लम है, क्योंकि सिंस द परपेंडिकुलर, जैसे कि पता है फोर्स, अ, Moment क्या होता है, Moment होता है फोर्स पर into perpendicular distance. Product of moment क्या होता है, product of force into perpendicular distance का प्रोडक्ट होता है क्या, Moment. तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस डी मान लेते हैं और फोर्स एफ मान लेते हैं। एफ की वैल्यू आपकी यहाँ पर कितनी हो गई, हंड्रेड न्यूटन, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्योंकि मुझे पॉइंट ओ के अबाउट निकालना है तो डी की वैल्यू हो जाएगी वन पॉइंट फाइव मीटर। ओके, तो अगर मैं जो बेसिक डेफिनेशन से Moment का फॉर्मूला लिखता हूँ तो एफ की जगह मैं यहाँ पी, पी लेके चल रहा हूँ, तो पी इंटू डी क्या हो जाएगा, hundred into one fifty, hundred into one point five, value आ जाएगी मल्टीप्लिकेशन से वन फिफ्टी न्यूटन मीटर। अब सवाल ये आएगा कि यहाँ माइनस साइन मैंने क्यों लिया, तो माइनस साइन लेने के पीछे दो रीज़न है। पहला ये है कि जैसे मैंने Moment में बताया था कि दो तरीके के इफेक्ट होते हैं, एक पॉजिटिव इफेक्ट होता है, एक निगेटिव इफेक्ट होता है। अगर Moment क्लॉकवाइज होगा तो नेगेटिव Moment होगा, और अगर वो Moment एंटी क्लॉकवाइज हो जाए तो वो पॉजिटिव इफेक्ट देता है। तो इसी कारण पॉजिटिव नेगेटिव साइन लिया गया। दूसरा चीज़ आप ये भी मान सकते हैं, यहाँ पर क्या मान सकते हैं कि ये जो फोर्स लग रहा है ये जो फोर्स इस पर्टिकुलर element पे लग रहा है वो नीचे की तरफ लग रहा है। अगर आप कोऑर्डिनेट के हिसाब से देखें, एक दूसरा कॉन्सेप्ट भी लगा सकते हैं कि अगर y में अगर आप ओरिजिन से नीचे की तरफ आते हैं तो y की वैल्यू निगेटिव हो जाती है, इसलिए भी फोर्स की वैल्यू को नेगेटिव लिया है। तो नेगेटिव को पॉजिटिव से मल्टीप्लाई करूँगा तो वैल्यू नेगेटिव ही आएगी, इसलिए 150 न्यूटन मीटर हो गई वैल्यू किसकी, Moment की। नेगेटिव साइन यूज़ कर रहे हैं for assumption sign convention of moment. 100 newton force tends to rotate object clockwise. क्या करेगा ये ऑब्जेक्ट को 100 न्यूटन फोर्स क्या करेगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे रोटेट करने की कोशिश करेगा, कुछ इस तरह से। जब ये फोर्स लगेगा तो फोर्स के कारण ऑब्जेक्ट कुछ इस तरह से बेंड हो जाएगा, इस तरह से, ये देखिए इस तरह से ऐसा। इसके कारण इस पर्टिकुलर Moment के इफेक्ट को हम नेगेटिव लेके चल रहे हैं। तो आप माइनस साइन हटा के लिख सकते हैं, Moment की वैल्यू पॉइंट ओ के अबाउट 150 न्यूटन मीटर आ गई क्लॉकवाइज में। नेक्स्ट प्रॉब्लम है जो कि Moment और Non-concurrent Force के ऊपर दूसरा है। Determine the moment of 100 newton force. फिर से 100 न्यूटन का फोर्स है जो कि पॉइंट ओ के अबाउट मुझे निकालना है Moment की वैल्यू 100 न्यूटन फोर्स की। बट यहाँ पर प्रॉब्लम थोड़ा चेंज ये है कि ये 100 न्यूटन फोर्स उस फ्री एंड पे, ये एक रॉड या element या बीम जो दिया हुआ है उसके फ्री एंड पे नहीं लग रहा, उसके पर्टिकुलर किसी एक पॉइंट पे लग रहा है। ओके, पॉइंट पे इंक्लिनेशन पे लग रहा है। ये देखिए ये फ्री एंड पे इस पॉइंट पे जो लग रहा है ना, ये फोर्स पिछली बार प्रॉब्लम में परपेंडिकुलर लग रहा था, ठीक है, इस रॉड के परपेंडिकुलर वो पे लग रहा था, पॉइंट से परपेंडिकुलर पे लग रहा था प्लेन से। अभी वो कुछ एक इंक्लिनेशन पे लगेगा बेस से, और बेस से वो इंक्लिनेशन एंगल दिया हुआ है 60 डिग्री। तब आपको बताना है Moment की वैल्यू क्या होगी। तो इसके दो तरीके हैं, मैं जो सबसे आसान तरीका हो सकता है उसको मैं बता दे रहा हूँ, दूसरा तरीका भी आसान है, जिससे आपको सुटेबल लगे उसको आप देख लीजिएगा। तो Moment का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस। Moment क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस। फोर्स तो मुझे पता चल गया हंड्रेड, हंड्रेड नेगेटिव, क्योंकि नेगेटिव क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे Moment प्रोड्यूस करेगा, ऑब्जेक्ट को इस तरह से बेंड करने की कोशिश करेगा, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे, ठीक। अब डिस्टेंस, डिस्टेंस एक्चुअल में हम परपेंडिकुलर लेते हैं, तो परपेंडिकुलर का जैसे फोर्स इस तरह लगा तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो जाएगा, ये हो जाएगा इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब यहाँ पर फोर्स थोड़ा सा चेंज है, फोर्स लग रहा है कुछ इस तरह से किसी पॉइंट पे, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम इस तरह से तो नहीं ले सकते क्योंकि ये तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस नहीं होगा, मतलब one point five metre, one point five metre ये डिस्टेंस डायरेक्टली हम नहीं ले सकते। तो करना क्या है, आप आसान करने के लिए क्या कर सकते हैं, सिंपल मैथमेटिक्स लगाते हैं। ये फोर्स इस तरह से लग रहा है, अगर इस फोर्स पॉइंट को मैं एक्सटेंड करता हूँ तो रॉड को कुछ इस तरह से, इस element को इस तरह बेंड करेगा। मान लीजिए वो बेंड होकर इस पॉइंट पर जाके मिल जाता है।
और फोर्स का डायरेक्शन ये है। तो अब अगर आप ध्यान देंगे, अगर इस पर्टिकुलर ट्रायंगल को मैं कंप्लीट करता हूँ तो कुछ इस तरह का ट्रायंगल बनता है। ये 60 डिग्री है बेस से, तो दूसरे डायरेक्शन पे भी 60 डिग्री बता बनाएगा ये, इस ट्रायंगल पे बनेगा बिल्कुल। अब मुझे क्या करना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है। तो अगर मैं इस डायग्राम में थोड़ा ध्यान दूँ तो ये फोर्स का डायरेक्शन है और मुझे परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगा ये वाला, जो डिस्टेंस मुझे पता नहीं है। कैसे पता कर सकता हूँ? बहुत ही आसान तरीका है। ट्रायंगल हो गया ये वाला आपका, कौन सा ट्रायंगल हो गया, ये ट्रायंगल हो गया। इस ट्रायंगल में आपको इस लेंथ की वैल्यू पता है 1.5, ओके, एंगल पता है 60 डिग्री। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको परपेंडिकुलर निकालना है तो डायगोनल वैल्यू 1.5 है, परपेंडिकुलर डी निकालना है आपको, तो साइन थीटा लगा सकते हैं, साइन कंपोनेंट लगा सकते हैं। साइन कंपोनेंट लूँगा तो क्या होगा, sine is equal to 1.5, sine sixty is equal to 1.5, sorry sine sixty is equal to D by 1.5। अब डी निकालना है तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1.5 point फाइव इंटू सिक्सटी। तो डी की जगह मैंने क्या पुट कर दिया, 1.5 point फाइव इंटू सिक्सटी। अब दूसरा काम क्या कर सकते हैं, दूसरा काम आप ये कर सकते हैं कि इस डी डिस्टेंस का, डी डिस्टेंस का साइन कंपोनेंट ना लेके आप क्या कर सकते हैं, इस फोर्स का साइन कंपोनेंट ले लीजिए। क्योंकि आपको अगर आप ध्यान देंगे तो अगर फोर्स इस तरह लग रहा है तो इसके दो कंपोनेंट हो सकते हैं, एक एक्स एक्सिस के अबाउट, एक वाई एक्सिस के अबाउट। अगर मैं एक्स एक्सिस के अबाउट कंपोनेंट देखता हूँ तो एक्स एक्सिस के अबाउट फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, hundred into cos of sixty degree की एंगल 60 है, और ये कितना हो जाएगा, hundred into sine of sixty degree. ठीक है, अब मुझे क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेना है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस इसी के लूँगा क्योंकि इस फोर्स का इफेक्ट मुझे नहीं कंसिडर करना है, इसके कारण Moment नहीं आएगा, इस फोर्स के कारण कोई Moment नहीं आएगा। जो Moment आएगा वो आएगा इस हंड्रेड इंटू साइन सिक्सटी के कारण आएगा, जो कि इस डायगोनल के कारण एक कंपोनेंट बन रहा है। तो इसका डिस्टेंस मुझे 1.5 पता है, इसको हंड्रेड इंटू साइन सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो भी सेम रिजल्ट आएगा। तो आप चाहे डिस्टेंस के लिए साइन कंपोनेंट लें चाहे फोर्स के लिए लें, मतलब सेम ही निकलता है। मैंने यहाँ पर सिर्फ डिस्टेंस को लेकर शो किया हुआ है, नॉर्मली बुक्स में क्या क्या शो किया रहता है कि फोर्स का साइन कंपोनेंट लेकर वो बना लेते हैं। तो आप जो तरीके से बनाएं वैल्यू सेम आएगी। फोर्स इंटू डिस्टेंस मल्टीप्लाई कीजिए one point one twenty nine point nine newton metre हो जाएगा moment about point O. Negative sign बना बता रहा है कि ये बीम इस तरह से बेंड करेगी और ये क्लॉकवाइज Moment के कारण ये इफेक्ट नेगेटिव होगा, इसलिए नेगेटिव साइन को आप क्या लिख सकते हो, डायरेक्टली नेगेटिव साइन हटा के क्लॉकवाइज Moment लिख सकते हैं। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व करेंगे। तो इस तरह से ये दो प्रॉब्लम्स आप सॉल्व कर सकते हैं और इस तरह से ये कॉन्सेप्ट Moment और कॉन्करेंट Non-concurrent Force का कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। अगर आपको Moment निकालना है तो आप इस लेक्चर से इस कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं। अगर आपके कोई डाउट, क्वेरीज और सजेशन है तो कमेंट बॉक्स पे लिखिए।
और मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो, वीडियोस, वीडियोस को शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ। आपका दिन शुभ हो। Thank you.